जय हिंद। पिछले वीडियो में हम आपको बताए थे कि हम लोग खोरठा की एक नई सीरीज स्टार्ट करेंगे, साथ ही साथ इंडिया की पॉलिटी और Jharkhand की पॉलिटी को साथ में लेकर के चलेंगे और पॉलिटी पूरी कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ेंगे। अनुच्छेद 1 से लेकर के 395 अनुच्छेद की हम लोग चर्चा करेंगे। ऐसी समझ और ऐसी कॉन्सेप्ट आपके अंदर हम डालेंगे ताकि वो इंडिया की कोई भी एग्जाम हो, पॉलिटी में आपसे कोई प्रश्न नहीं छूटेंगे। ऐसी जीरो लेवल से लेकर के कॉन्सेप्ट के साथ चीज़ों को लेकर के चलना है और पूरी पॉलिटी को समाप्त करना है। ऐसी समझ के साथ पढ़नी है ताकि आपको फिर कभी पढ़ना ना पड़े। आज हम लोग खास तौर पे आज हम खोरठा की बात करते हैं। खोरठा की एक नई सीरीज में हम लोग सबसे पहले छाईहर book की बात करेंगे। छाईहर book एक कहानी संग्रह है जिनके लेखक चितरंजन महतो चित्रा हैं। चीज़ों को हम यहाँ लिखे हैं। चितरंजन महतो चित्रा जी के द्वारा एक किताब लिखी गई है जिस किताब का नाम है छाईहर। ठीक है, ये एक कहानी संग्रह किताब है। कभी कभी प्रश्न ऐसा पूछेगा कि छाईहर किताब हकै कहानी गोछ, कविता गोछ या नाटक गोछ, तो आपको मानना है कि ये जो छाईहर book है जो लिखा गया है चितरंजन महतो चित्रा जी के द्वारा, वो है कहानी गोछ। ठीक है, हालांकि चितरंजन महतो चित्रा का जो मूल नाम है वो है चितरंजन महतो और उनका जो चित्रा लास्ट में लगा हुआ है वो है उपनाम। हालांकि आपका भी कई नाम होगा, हम चीज़ें आगे भी बताएंगे। जैसे आप एक मोहल्ला में आपका गांव घरों में एक अलग नाम होता है जिसको हम लोग उपनाम कहते हैं। जैसे आपका नाम सिकंदर है तो आपको लोग गांव घर में बोलेगा सिक्कू, शॉर्ट नाम। लेकिन आपका जो वास्तविक नाम है, जो सर्टिफिकेट में नाम है, वो तो सिकंदर है। तो वो जो सिकंदर हुआ वो आपका मूल नाम हुआ। जो सिक्कू घर वालों लोग बोले, मोहल्ले वाले लोग, वो उपनाम हुआ। घर वाले लोग और मोहल्ले वाले लोग एक एक अलग नाम दे देते हैं उसकी पहचान के लिए। तो वही जो सर्टिफिकेट का नाम है, जो वास्तविक नाम है, वो है इनका नाम चितरंजन महतो। जो लोग इनको बोलते हैं इनका उपनाम वो है चित्रा। ठीक है, और इनका जो साहित्यिक नाम है, साहित्यिक नाम की अगर हम लोग बात करें, जो बाद में ये साहित्य वगैरह लिखने लगे, लेख लिखने लगे, कविता लिखने लगे, कहानियाँ लिखने लगे, तो कहानियाँ लिखने लगे तो एक राइटर बन गए, लेख लिखने लगे तो एक राइटर बन गए। तो फिर बुक में लिखा हुआ आने लगा चितरंजन महतो चित्रा, अर्थात मूल नाम को भी जोड़ दिया गया और उपनाम को भी जोड़ दिया गया, तो इनका नाम बन गया लेखक चितरंजन महतो चित्रा।
तो साहित्यिक जो नाम है, जो बुकों में आता है, वो है चितरंजन महतो चित्रा। जो इनका मूल नाम है, सर्टिफिकेट नाम वाला है, वो है चितरंजन महतो। और जो चित्रा है इनका उपनाम है, यही हम लिखे हैं, ठीक है। चितरंजन महतो चित्रा का जो नाम है, देखिए मूल नाम जो है वो है चितरंजन महतो, उपनाम है वो है चित्रा, साहित्यिक नाम है वो है चितरंजन महतो चित्रा, ठीक। इनका जो जन्म बच्छर है, जन्म बच्छर कहने का मतलब है वर्ष। खोरठा में वर्ष को बच्छर कहते हैं। आजकल के लोग जो पुराने एज के लोग होते हैं, जैसे आप अपने घरों में दादा परदादा ऐसे देखते होंगे तो वो बच्छर की बात करते हैं, एक बच्छर पहले, दो बच्छर पहले की बात है, ऐसे बोलते हैं। तो बच्छर मतलब वर्ष होता है। तो यही खोरठा में जो हम बात करेंगे तो चितरंजन महतो चित्रा जी का जो जन्म वर्ष है अर्थात जन्म बच्छर है वो 1946 है। इनका जो जन्म हुआ था वो जितिया पर्व के दिन हुआ था। Jharkhand में एक जितिया पर्व मनाया जाता है, सब्जियों का पर्व होता है जितिया पर्व, तो ये उसी दिन इनका जन्म हुआ था। इनके 10 भाई बहन थे। 10 भाई बहन कहने का मतलब ये है, 10 भाई बहन में 6 बहन थी और 4 भाई थे। 10 में से ये जो चितरंजन महतो चित्रा जी थे वो सबसे छोटे थे, ठीक। इनका जो जन्म हुआ वो ग्राम था लारी, पोस्ट था लारी और थाना था रामगढ़, जिला हजारीबाग था। हम आगे और चीज़ें इसके बारे में डिटेल बताएंगे। जो आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं, ऐसे ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं कि चितरंजन महतो चित्रा के मूल नाम की हकै, चितरंजन महतो इनके उपनाम, एकर उपनाम की हकै, तो चित्रा, साहित्यिक नाम की हकै चितरंजन महतो चित्रा, ऐसे पूछा जाता है। चितरंजन महतो चित्रा के जन्म बच्छर की हकै, तो की हकै, तो 1946 में इनका जन्म हुआ था। इनके बारे में हम डिटेल कहानी बताएंगे, लेकिन जो प्रश्न बनते हैं वो हम आपको पहले बता दें। इसके बापे का नाम, मतलब इनके पिताजी का नाम, हिंदी में बोलें तो इनके पिताजी का नाम जो था वो था घने नाथ महतो। इनके माताजी का नाम, खोरठा में मा, माताजी को माए बोलते हैं, तो माई का नाम धनिया देवी और इनके पत्नी का नाम था श्रीमती सावित्री देवी। इनके द्वारा जो लिखा गया पहला कविता था उस कविता का नाम था समर के उस पार। दूसरा जो कविता इनके द्वारा लिखा गया था उस कविता का नाम था गीता के गीत। और इनके द्वारा उपन्यास भी लिखा गया था। इनके जिंदगी के हम वो कहानी हम आज आपको बताएंगे जिससे आपका कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। पहले हम आपको ये बता दें कि ऐसे ऐसे प्रश्न बनते हैं और यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। जो छाईहर book है जो चितरंजन महतो चित्रा जी के द्वारा लिखा गया था, ये 2002 में प्रकाशित किया गया है।
इस छाईहर बुक में आपको कहानी पढ़ना है, क्योंकि हम आपको बताएं कि छाईहर जो बुक है वो लिखा गया है चितरंजन महतो चित्रा के द्वारा। ये एक कहानी संग्रह की बुक है, अर्थात इसमें कहानी होंगे। कहानी संग्रह की बुक है मतलब इसमें कहानी होंगे। तो इसमें कितने कहानी हैं? तो इसमें 10 कहानी हैं। एक एक कहानी आपको पढ़ने पड़ेंगे जो आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे पहला कहानी होगा छाईहर, दूसरा है बोनेकलोर, तीसरा है हम कैसे जियब, चौथा है बुबा एगो कहनी कही दे, चौथा पांचवा है गुरुजी के फिकिर, छठा है समय कटवा तसखेला, सांस्कृतिक झगड़ा, चोर डाकू और लुटेरा, नावा जिम्मेदार, देवता के खाए गेले डाकिन। ये सारे आपको कहानी पढ़ने पड़ेंगे, तब आपका एक खोरठा का कहानी संग्रह खत्म होगा। चीज़ें आप समझे होंगे। चलिए अब इनके बारे में हम डिटेल जानकारी प्राप्त करते हैं कि इनकी आर्थिक स्थिति कैसी थी, इनका परिवार जो था गरीब था या क्या था, इनका लालन पालन कैसे हुआ, इनकी पढ़ाई कैसे हुई, इनकी शादी कैसे हुई और इनके लेखन जो इन्होंने कार्य स्टार्ट किया था इनमें कौन-कौन ऐसी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, ये सारी चीज़ें के बारे में हम देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आइए अब हम लोग चितरंजन महतो चित्रा के जीवन से संबंधित विस्तार से जानकारी प्राप्त करते हैं। इनका लालन पालन कैसे हुआ, इनका परिवार कैसा था, इनकी पढ़ाई लिखाई कैसे हुई, इनकी शादी हुई तो इनके जीवन में एक बहुत बड़ा मोड़ आया, वो क्या मोड़ था, इनके बारे में आज विस्तार से जानकारी प्राप्त करेंगे। ये जो आज हमें पढ़ने का मौका मिल रहा है, अर्थात चितरंजन महतो चित्रा जी के जीवन परिचय के बारे में जो हमें आज पढ़ रहे हैं या हम आप तक पहुंचा रहे हैं, ये जो वर्णन किए हैं वो वासुदेव महतो किए हैं। अर्थात चितरंजन महतो चित्रा के जीवनी के बारे में वासुदेव महतो लिखे हैं। ये जो आपको ये कहानी दिखाई दे रहा है इसमें आपको कुछ समझना है, इसमें कोई कॉन्सेप्ट वाली बातें नहीं हैं। आपको एक बार यहाँ चीज़ों को देखना है, आप अच्छे ढंग से चीज़ों को समझ पाएंगे। क्या होता है कि आप लगातार हिंदी को पढ़ते हैं लेकिन आप खोरठा से अवगत नहीं रहते हैं तो चीज़ें समझने में और पढ़ने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। लगातार चीज़ों को देखते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे तो आप जिस तरह से हिंदी को पढ़ पाते हैं ठीक उसी तरह से आप खोरठा को भी पढ़ पाएंगे और उसके क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। चितरंजन महतो चित्रा, चितरंजन महतो चित्रा, इनका जो मूल नाम है वो है चितरंजन महतो।
मूल नाम जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, इनका जो मूल नाम है वो है चितरंजन महतो और इनका जो उपनाम है वो है चित्रा। उपनाम कहने का मतलब यहाँ ये है कि अगर आप भी घर गांव में रहते हैं तो टोला मोहल्ला में एक अलग ही नाम होता है टोला मोहल्ला के लिए। जैसे किसी का नाम अगर सिकंदर है तो उसको लोग शॉर्ट में सिक्कू के नाम से इंडिकेट करता है, सिक्कू के नाम से उसे बुलाता है। लेकिन उसका जो वास्तविक नाम है अर्थात मूल नाम है जो हमें सर्टिफिकेट में मिलता है उसका नाम तो सिकंदर था, लेकिन लोग गांव मोहल्ले में उसका एक शॉर्ट नाम दे देते हैं, उसी को हम लोग यहाँ उपनाम कहेंगे। तो उसी तरह से चितरंजन महतो चित्रा जी का जो सर्टिफिकेट में नाम था वो था चितरंजन महतो, जिसे हम लोग मूल नाम कहेंगे, और जो उपनाम लोग गांव मोहल्ले वाले लोग दे दिए थे वो था चित्रा। ठीक है। और इनका जो साहित्यिक नाम था, साहित्यिक नाम जो था मतलब जो आज किताब में हमें देखने को मिलता है, ये ढेर सारी किताबें लिखे हैं, उपन्यास लिखे हैं, लेख लिखे हैं, कविता लिखे हैं, ये सारी जो किताबों में इनका नाम मिलता है वो मिलता है चितरंजन महतो चित्रा। मतलब ये जब किताबों में किताब लिखने लगे तो ये दोनों नाम को ऐड करके अपना नाम बना दिए। चितरंजन महतो इनका पहले मूल नाम था, चित्रा इनका उपनाम था। अब दोनों को कंबाइंड कर दिए, दोनों को जोड़ दिए तो चितरंजन महतो चित्रा इनका फुल नाम हो गया। अर्थात अगर पूछे कि साहित्यिक नाम इनका क्या है, अर्थात जो किताबों वगैरह में इनको नाम जो मिलता है वो क्या है, तो इनका नाम है साहित्यिक नाम चितरंजन महतो चित्रा, उपनाम है चित्रा और मूल नाम है चितरंजन महतो। ठीक है। तीन, ये प्रश्न पूछता है कि चितरंजन महतो चित्रा का साहित्यिक नाम की हक है, ऐसे प्रश्न पूछता है। श्री चितरंजन महतो चित्रा साधारण गरीब परिवार में 10 भाई बहन में सबले छोट सबसे छोट। चितरंजन महतो जो चित्रा थे एक साधारण गरीब परिवार में ये जन्म लिए थे, जिसमें से ये अपने परिवार में 10 भाई बहन थे। 10 भाई बहन में 6 जो थी बहन थी और 4 भाई थे। ये 10 में सबसे जो छोटे थे वो चितरंजन महतो चित्रा थे। कौन थे सबसे छोटे? 10 में से सबसे छोटे जो थे वो चितरंजन महतो चित्रा थे। वही लिखा है श्री चितरंजन महतो चित्रा साधारण गरीब परिवार में, गरीब परिवार में पैदा हुए, 10 भाई बहन में सबले छोट, सबसे छोट थे। चितरंजन महतो चित्रा का जो जन्म हुआ था वो जितिया के दिन हुआ था। जितिया एक पर्व होता है, हमारे Jharkhand में जितिया एक पर्व होता है। जितिया पर्व जो होता है वो खान पान का पर्व होता है। उसमें कह सकते हैं कि बहुत प्रकार की सब्जियां बनाई जाती है, ऐसा एक त्यौहार होता है। तो वो जितिया के दिन ही उनका जन्म हुआ था चितरंजन महतो चित्रा जी का।
अब कहाँ हुआ था चितरंजन महतो चित्रा जी का जन्म? तो ग्राम और पोस्ट उनका लारी था और थाना रामगढ़ था और वो जिला हजारीबाग में, ठीक है। थाना जो था रामगढ़ था। आज रामगढ़ जो है अपना एक जिला बन चुका है। आपको पता है कि रामगढ़ जिला का निर्माण हुआ है 2007 ईस्वी में, हजारीबाग के क्षेत्र को काट करके, हजारीबाग के क्षेत्र को काट करके रामगढ़ जिला का निर्माण हुआ है 2007 ईस्वी में। लेकिन जिस समय श्री चितरंजन महतो चित्रा जी का जन्म हुआ था तो क्या उस समय रामगढ़ जिला होगा? नहीं होगा। ये तो 2007 में चितरंजन महतो रामगढ़ जिला का निर्माण हुआ, लेकिन चितरंजन महतो चित्रा जी का पहले जन्म हुआ है। तो उनका जो पोस्ट था और ग्राम था वो लारी था, थाना रामगढ़ था और जिला हजारीबाग में जन्मल रहत। उनका जो जन्म हुआ था, जन्मल रहत मतलब जन्म हुआ, ठीक है, जन्म, जन्मल मतलब होता है जन्म। तो वही लिखा है कि ग्राम प्लस पोस्ट लारी, थाना रामगढ़, जिला हजारीबाग में जन्मल रहत, मतलब वे वहीं जन्म हुए थे, पैदा हुए थे। घनेनाथ महतो यार धनिया देवी, उनके पिता का जो नाम था वो घनेनाथ महतो था और धनिया देवी उनकी माता का नाम था। ध्यान दीजिएगा, जो आप खोरठा में और लिखते हैं ना, आप इसे हिंदी को, इसे हिंदी वर्ड में आप क्या लिखते हैं? घनेनाथ महतो और धनिया देवी उनके माता पिता थे, ऐसे लिखते आप हिंदी में। लेकिन ऐसी योर को खोरठा में आर लिखा जाता है। देखिए आप हिंदी में इसे क्या लिखते हैं? घनेनाथ महतो और धनिया देवी उनके माता पिता थे। माता पिता को खोरठा में माए बाप लिखा जाता है। यही सेंटेंस लिखा गया कि घनेनाथ महतो यार धनिया देवी माए बाप रहलथिन। किसके माए बाप थे? तो चितरंजन महतो चित्रा के जो माता का नाम था वो धनिया देवी और उनके पिता का नाम घनेनाथ महतो था, ठीक है। घनेनाथ महतो और धनिया देवी माए बाप रहलथिन, माए बाप रहथिन, है ना। उनके माता पिता जो थे वो ये थे। माए बाप बड़ी खटे कमाए वाला रहथिन, उनके माता पिता बहुत परिश्रमी थे। परिश्रमी नहीं रहते तो 10 लोगों का पालन पोषण कैसे करते, ये भी बात है। तो उनके माता पिता जो थे बहुत परिश्रमी थे, बहुत परिश्रम करते थे, अच्छे कामकाज करते थे, ठीक है। यही लिखा है माँ बाप बड़ी खटे कमाए वाला रहथिन, तकरे चलते इतना बड़ परिवार 6 बहिन 4 भाई के भरण पोषण करे पारलथिन।
उनके जो माता पिता थे बहुत परिश्रमी थे, इसी के कारण तो दस दस लोगों का पालन हो पाया। नहीं तो अगर उनके माता पिता परिश्रमी नहीं रहते, कामकाज नहीं करते, आलसी रहते, तो ऐसी स्थिति में इन लोग का ना तो पढ़ाई हो पाता ना ही पालन पोषण हो पाता। वही लिख रहा है यहाँ कि बड़े खटे कमाए वाला रहलथिन, तकरे चलते इतना बड़ परिवार, बड़ परिवार में कौन कौन था, तो छः गो बहिन और चार गो भाई के भरण पोषण करे पारल थी। उनके माता पिता बहुत परिश्रमी थे, अच्छे काम करते थे, कमाते थे, जिसके कारण दस लोगों का पालन पोषण हो पाया था। श्री विजय राम महतो, श्री विजय जो राम महतो हैं वो चित्रा जी के मंझला भाई लागल थीन। मंझला भाई क्या होता है खोरठा में, अगर हम Jharkhand में बोलें तो बड़ा जो भाई होता है वो एक नंबर का बड़ा भाई, दूसरा नंबर का जो भाई होता है उसी को हम लोग कहते हैं मंझला। क्या कहते हैं? मंझला। और उससे जो छोटा होता है तीसरा नंबर का भाई, उसे कहते हैं संझला, ठीक है। और चौथा नंबर का होता है उसे हम लोग कहते हैं कंझला। तो बड़का, मंझला, मंझला मतलब दूसरा नंबर का भाई श्री विजय राम महतो थे। चित्रा जी के मंझला भाई लागल थी, लागल थी। उनके जो मंझला भाई थे अर्थात दूसरे नंबर के जो भाई थे उनका नाम था श्री चित-, श्री विजय राम महतो। जे रामगढ़ इलाका कर पहिल गरीब किसान, उनके जो मंझला भाई थे वो भी किसान ही थे, ठीक है, उनके किसान थे और शिक्षा कर विकास में अपन गोटे जिंदगी के अर्पण कर दिलथिन। और वे अपने शिक्षा के महत्व को समझते थे, शिक्षा का विकास करना चाहते थे, इसीलिए वे अपना पूरा जो जिंदगी है, वो गोटे यहाँ लिख रहा है, गोटे जिंदगी क्या है, यहाँ गोटे जिंदगी लिख रहा है। गोटे जिंदगी मतलब पूरा जिंदगी। हो सक आप कहते हैं ना कि तू गोटे अम्बा खाए जीबी, खाए जीबी मतलब पूरे, गोटे मतलब होता है पूरा, कहने का मतलब है कि आप पूरा आम खा जाएंगे, गोटे का मतलब होता है पूरा। तो उनके जो भाई थे जिनका नाम श्री विजय राम महतो था, वे तो एक किसान, गरीब किसान थे ही थे, रामगढ़ इलाका के गरीब किसान थे। साथ ही साथ वे शिक्षा का विकास करने में अपनी पूरी जिंदगी लगा दिए, अपनी पूरी जिंदगी समर्पित कर दिए। यही लिखा है कि जे रामगढ़ इलाका के पहिल गरीब किसान, ये उन्नीस सौ चौवन की बात है, लागत थे और शिक्षा कर विकास में अपन गोटे जिंदगी के अर्पण कर दिलथिन, मतलब समर्पित कर दिलथिन। अर्पण मतलब समर्पित कर देना। लारी मिडिल स्कूल देखो ये है ना कि हम लोग हिंदी में बोलते हैं स्कूल, है ना, लेकिन खोरठा में इसी चीज को बोला जाता है स्कूल, स्कूल, यही चीज हम यहाँ लिखे हैं। लारी मिडिल स्कूल, लारी हाई स्कूल कर संस्थापक लागत। वे उनके जो बड़े भाई थे, मंझले भाई थे, जिनका नाम था श्री विजय राम महतो, वे लारी मिडिल स्कूल और लारी हाई स्कूल के संस्थापक थे, ठीक है, क्योंकि इनका जो घर ही था वो लारी था। मैंने आपको बताया कि इनका पोस्ट लारी था, है ना, ग्राम भी लारी था, तो उनके भाई जो वहाँ मिडिल स्कूल और हाई स्कूल के संस्थापक भी थे। उन्नीस सौ बासठ में राजनीतिक कारणों से उनका लारी छोड़े छोड़े पड़ले। कोई कोई राजनीतिक विवाद हो गया जिसके कारण उनके भाई ने इस काम को छोड़ दिया, उनके भाई ने इस काम को छोड़ दिया। उन्नीस सौ तिरसठ में जनता उच्च विद्यालय पुंडरू चास तखन धनबाद एखन बोकारो में नावा ये स्कूल खोलला। उनके भाई जब वहाँ राजनीतिक विवाद में फंस गए तो वहाँ से छोड़ दिए। उसके बाद उन्नीस सौ तिरसठ में जनता उच्च विद्यालय पुंडरू चास, चास जो धनबाद में पहले पड़ता था, यही लिखा है कि तखन धनबाद, धनबाद को धनबाद लिखा जाता है ना खोरठा में। ये ई का मात्रा बहुत खोरठा में ज्यादा है। जैसे दाइल, हम लोग दाल को लिखते हैं दाइल, तो ये सवाग्राम इसको कहते हैं। सवाग्राम की मात्रा जो है ना खोरठा में बहुत अधिक है। तो पुंडरू चास, चास उसमें धनबाद में पड़ता था, अभी बोकारो में पड़ता है। यही लिखा है कि तखन धनबाद और एखन बोकारो में। चास उस समय धनबाद में पड़ता था, अभी बोकारो में पड़ता है। नावा ई स्कूल खोलले खोलला, वो ना उस टाइम एक नया फिर स्कूल खोले, वहां से हटा दिया गया तो एक नया स्कूल खोले, क्योंकि इनका मकसद था शिक्षा का विकास करना। ये अपना पूरा जिंदगी जो थे वो शिक्षा में समर्पित कर चुके थे। तो एक जगह से भगाया गया तो क्या हुआ, दूसरा जगह खोल लिया लोग, है ना। जहां से उन्नीस सौ इक्यानवे में वो रिटायर हला, उसके बाद वे वहां से रिटायर हो जाते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ सड़सठ में डिमरा हाई स्कूल खोले ले उनका हकावल गेल रहे। फिर उन्हें उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में डिमरा, डिमरा नामक एक स्थान पे हाई स्कूल खोले ले उनका हकावल गेल रहे। हकावल गेल रहे मतलब उनको बुलाया गया था। ऐसा हिंदी में बोलते हैं आपको बुलाया गया है, वैसे खोरठा में बोलेंगे तोरा हकावल गेल हो, ठीक है। ऐसे हकाना मतलब होता है बुलाना, हकावल गेल रहे। तो उनके जो भाई का को जो बुलाया गया था डिमरा हाई स्कूल खोले ले, ठीक है, जहां ई स्कूल के एक बच्छर चलाए के हुआ के आदमी के सौंप देले रहत। उसके बाद वहाँ उनके भाई जो होते हैं, उनके भाई कहने का मतलब ये है चितरंजन महतो चित्रा के मंझला भाई जिनका नाम था श्री विजय राम महतो, वे वहाँ एक वर्ष स्कूल को चलाते हैं। डिमरा हाई स्कूल खोलने के बाद वहाँ एक साल स्कूल को चलाते हैं। उसके बाद वहीं के आदमी को सौंप देते हैं कि अब स्कूल आप चलाइए। यही लिखा हुआ है कि जहाँ ये स्कूल के एक बच्छर, एक बच्छर कहने का मतलब होता है एक वर्ष, बच्छर का मतलब होता है एक वर्ष, चलाए के हुआ के आदमी के सौंप देले रहत। हम बुजुर्ग को देखते हैं घर गांव में तो आए वर्ष उन लोग नहीं बोलता, आज भी बोलता है एक बच्छर, चार बच्छर के बात हो या तो पांच बच्छर के बात हो, पांच बच्छर पहले ई भेल हले, ऐसे लोग बोलता है। बच्छर का मतलब होता है वर्ष। चलाए के हुआ के आदमी के सौंप देले रहत, वहीं के आदमी को सौंप दिया। उनखरे अभिभावक में चित्रा जी, किनके अभिभावक में, अर्थात जो चित्रा जी थे। अब यहाँ चित्रा जी का बात यहाँ से आता है। अब चित्रा जी जो हैं वे अपने भाई के देखरेख में अर्थात विजय राम महतो के देखरेख में चित्रा जी लारी हाई स्कूल से 1960 में कमे उम्र मैट्रिक पास करे रहल। वे अपने भाई के देखरेख में 1960 ईस्वी में लारी हाई स्कूल से कम उम्र में ही मैट्रिक पास किए थे। चित्रा जी नीचे कर पढ़ाई घारे में दादा भौजी, मतलब चित्रा जी जो नीचे स्तर की पढ़ाई होती है, जैसे पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ये जो नीचे स्तर की पढ़ाई होती है वे अपने भाई और अपने भौजाई, कहने का मतलब होता है कि अपने भैया और अपने भाभी के देख रेख में ही वे अपने नीचे स्तर की पढ़ाई को पूरा किए थे, यही कह रहा है। उनकरे अभिभावक में चित्रा जी लारी हाई स्कूल से 1960 में कम उम्र मैट्रिक पास कर ले रहत। चित्रा जी नीचे कर पढ़ाई मतलब नीचे स्तर की पढ़ाई घर में, घरे में दादा, दादा मतलब भैया, भौजी मतलब भाभी, उनके भौजी का नाम जो था वो था कौशल्या देवी और भैया का नाम था श्री विजय राम महतो। देख रेख में रहे, उनका उसी के देख रेख में उनका नीचे स्तर की पढ़ाई हुई थी। उन्नीस सौ चौसठ में रांची कॉलेज रांची से भूगोल में प्रतिष्ठा कर साथ बी ए आर उन्नीस सौ छियासठ में एम ए करला। वे उन्नीस वो बी ए भी किए और उन्नीस सौ छियासठ में एम ए भी किए रांची कॉलेज से। श्री गोपाल प्रसाद महतो उनखर संझला भाई। देखिए मंझला भाई हम आपको बताएं कि दूसरे नंबर पे जो होता है मंझला भाई होता है, तीसरे नंबर के जो भाई होते हैं वो संझला भाई होता है। तो उनके संझला भाई का नाम था श्री गोपाल प्रसाद महतो। उनखर संझला भाई आठवां से बीए तक संग ही पढ़ल रहल।
उनके जो संझला भाई थे और जो चितरंजन महतो चित्रा जी थे, वो आठवां से लेकर के बीए तक साथ में ही, एक साथ में ही पढ़ाई किए थे। यही लिखा है कि श्री गोपाल प्रसाद महतो जो उनके संझला भाई थे, आठवां से बीए तक संघी, संघी मतलब एक साथ, एक साथ मतलब चितरंजन महतो चित्रा और उनके जो संझला भाई थे गोपाल प्रसाद महतो, वो एक साथ, संघी मतलब साथ पढ़ल रहल, पढ़े थे। कठिन समय से परिवार गुजरे हले, उनका परिवार तो कठिन समय से गुजर ही रहा था, माता पिता परिश्रमी थे इसलिए इतना चल भी रहा था, ठीक है। कठिन समय से परिवार गुजरे हले तो वो पढ़ाई लिखाई खातिर पूरा परिवार जुटल रहत, ठीक है, पूरा परिवार जुटल रहत। गरीबी तो थी, स्थिति ठीक नहीं थी, लेकिन फिर भी किसी तरह से जो जुगाड़ हो पा रहा था उसी तरह से उनकी पढ़ाई वगैरह चल रही थी। लेकिन कभी परिवार ने पढ़ाई छोड़ने के लिए नहीं कहा, कभी उन लोगों ने हार नहीं माना, किसी तरह से ना किसी तरह से पढ़ाई जारी रखा गया। यही लिखा है कि कठिन समय से परिवार गुजरे हलन तो वो पढ़ाई लिखाई खातिर पूरा परिवार जुटल रहत। कॉलेज पढ़ ले चित्रा जी लेख कविता और कहानी लिखे हलत। वो जब कॉलेज में ही थे, बीए किए, एमए किए, जब वो कॉलेज के समय में थे तो चित्रा जी कविता भी लिखते थे यार कहानी भी लिखते थे। मगर लेकिन, मगर लेकिन आपन डायरी और कॉपी तक सीमित रहे। लेकिन जो उनका लेखन शैली था, लिखने की जो आदत थी, कविता लिखने की आदत थी, लेख लिखने की आदत थी, वे तो आप कॉपी में ही सिर्फ लिखते थे। तो उनका लिखा हुआ जो लेख था, कॉपी जो कविता था, वो सिर्फ व सिर्फ उनके कॉपी और उनके डायरी तक ही सीमित हुआ करता था। यही लिखा है, कहानी लिखे हालत, वे कहानी लिखते थे मगर अपन डायरी और कॉपी तक सीमित रहे, लेकिन उनके द्वारा लिखा गया कहानी और लेख उनकी कॉपी तक ही सीमित रहा करता था। समर के उस पार, समर के उस पार उनका जो था पहला, उनका पहला कविता था, जिंदगी के पहिल कविता था। और कविता के गीत, गीता के गीत दोसर कविता लागन। उनके जिंदगी का जो पहला कविता था वो था समर के उस पार। देखिए समर के उस पार ओखन ओखर जिंदगी पहिल और गीता के गीत दोसर कविता लागन। उनके जिंदगी का दूसरा कविता गीता के गीत और पहला कविता समर के उस पार था।
जकर लेखन काल उन्नीस सौ पैंसठ लागे, जिनके लेखन काल उन्नीस सौ पैंसठ दा, मतलब वो उन्नीस सौ पैंसठ में इस चीज को लिखे हुए थे दो कविता। उन्नीस सौ छियासठ कर अकाल, और उन्नीस सौ छियासठ में अकाल हो गया। अकाल उसको बोलते हैं ना जो सूखा पड़ जाना, मतलब फसल अच्छी ढंग से नहीं हो पाएगी, खाने के लिए लोग तरसेंगे ना। ऐसे में लोग कहते हैं कि अकाल हो गया, मतलब उस वर्ष धान की उपज नहीं हुई, खाद्य पदार्थों की उपज नहीं हुई, लोग खाने के लिए तरसेंगे। तो उन्नीस सौ छियासठ में वैसा ही अकाल आया। और उन्नीस सौ सड़सठ में ओकर शादी उनखर जीवन में बड़ा मोड़ पैदा कर देहलन। सबका शादी सबके जीवन में मोड़ पैदा कर देता है। तो चित्रा जी कहाँ के थे उस टाइम, इनके भी जीवन में एक बड़ा बड़ा मोड़, मोड़ पैदा कर देहलस इनकर शादी। उन्नीस सौ सड़सठ में ओकर शादी उनकर जीवन में बड़ा मोड़ पैदा कर देहलस। हालांकि ओखर पत्नी, ओखर पत्नी जो था, उनके पत्नी का नाम था श्रीमती सावित्री देवी, उनखर सब काम में हौसला बढ़ावे हलथिन। चित्रा जी जब उनका शादी हुआ उनके पत्नी सावित्री देवी से, तो उनकी जो पत्नी थी सावित्री देवी, उनके हर काम में हौसला बढ़ाती थी। लेकिन जो हर औरत का एक बीमारी होता है कि जिद्दी रहेगी, तो ठीक यही बीमारी इनके पत्नी के अंदर भी था। सावित्री देवी उनकर सब काम में हौसला बढ़ावे हलथिन, मगर जिद्दी रहत, लेकिन वे जिद्दी थे और वे शुरुए से जिद्दी थे, उस शुरुए ले शुरुए ले जिद्दी थे। बड़ बड़ हौसला राखे वाला लड़का अचानक टूट गया। चित्रा जी एक अच्छे पढ़े लिखे इंसान थे, बड़ा हौसला था। यही हौसला के कारण जब वे कॉलेज में थे तो लेख भी लिखा करते थे, कविता भी लिखा करते थे। लेकिन इस स्थिति को देखते हुए या काल आ गया, स्थिति ठीक नहीं थी, तो ऐसी स्थिति में उनका अब लग रहा था कि मेरा सोचा हुआ सपना, हम सपना को पूरा नहीं कर पाएंगे। ऐसे में उनका जो सपना था अब टूटता नजर दिख रहा था। बहुत अच्छा करेक मनसूबा वाला मन कुछ ना कर करबो। अब अब वे सोचने लगे कि बहुत कुछ करने का मनसूबा था, मतलब मनसूबा मतलब चाहत, हमें बहुत कुछ कह करने का चाहत था, लेकिन लगता है अब हमसे कुछ नहीं हो पाएगा। ऐसा उनका मन टूट गया था। निराशा कर जिंदगी जिए लगला और वे अपना जिंदगी निराश होकर जीने लगे। किसी तरह से जिंदगी कह सकते हैं काट रहे थे, जी नहीं रहे थे, बोलिए काट रहे थे, किसी तरह से जिंदगी काट रहे थे। यही लिखा है, निराशा कर जिंदगी जिए लगला। तखने से उपन्यास लिखे लगला। इसके बाद ये कहे कि हम देखिए कविता और लेख नहीं लिखेंगे, अब हम एक उपन्यास लिखते हैं। माँ की पुकार, माँ की पुकार उन्होंने उपन्यास लिखा। जल तरंग और जीवन की खोज में राजेश, राजेश, ये भी उनका उपन्यास था। एने पहर कर तीन गो उपन्यास हिंदी में लिखला। और यह है पहर, पहर मतलब होता है कि उसी समय, जिस समय ये सारी चीजें उपन्यास भी लिख रहे थे उसी समय तीन गो उपन्यास हिंदी में भी लिख दिए। यही लिखा है कि एने पहर मतलब उसी समय कर तीन गो उपन्यास हिंदी में लिखला, जकर प्रकाशन नहीं करवा पैला। फिर ये भी इनकी डायरी और कॉपी तक सीमित रह गई, फिर भी ये प्रकाशन प्रकाशित नहीं कर पाए, है ना। पब्लिक जो होता है ना प्रकाशन, कई लोग पर, कई प्रकाशन का नाम आप देखते होंगे तो क्या होता है कि प्रकाशित लोग करवाता है अपने बुकों को, अपने किताबों को। हिंदी प्रचारिका सभा में ये भेजे हुए थे अपने किताब को प्रकाशन करने के लिए, अपने उपन्यास को प्रकाशन करने के लिए, जो पटना में है। माँ की फुकार भेजले रहत, जे इन, जो इनका जो उपन्यास था माँ की फुकार, वे जो पहले उपन्यास लिखे हुए थे भेजले रहत, वे पटना भेजे हुए थे, मगर हुआ ले ही कह के प्रति वापस कर दे गेल रहे कि इस सभा द्वारा हिंदी भाषा से संबंधित वैचारिक लेखों का प्रकाशन होता है। वे प्रकाशन वाला बोल दिए कि यहाँ हिंदी चीज़ों का प्रकाशन होता है, वो भी लेखों का, यहाँ कोई उपन्यास का प्रकाशन नहीं होता है। तो इस प्रकार से आपका भी उपन्यास का प्रकाशन यहाँ नहीं किया जाएगा, उपन्यास और कहानियों का नहीं। वो बोले प्रकाशन वाला कि यहाँ लेखों, हिंदी लेखों का प्रकाशन होता है, यहाँ उपन्यासों और कविताओं का प्रकाशन नहीं होता है, यहाँ कहानियों का प्रकाशन नहीं होता है, यहाँ लेखों का प्रकाशन होता है। ये घटना से लेखे मनो हट गए। अब चित्रा जी और व्याकुल हो गए। अब चित्रा जी को लगने लगा कि अब हमसे कुछ नहीं होगा। जैसे कहते हैं ना कि मेरा मन थक गया, हम हार गए, अब हमसे कुछ नहीं होगा। इसी चीज़ को हम लोग खोरठा में बोल रहे हैं कि मन अहट गले। अहट मतलब थक गले, है ना, अहट गेलन, इनका जो मन था वो अहट गया, अहट मतलब थक गया। यही चीज लिखा है कि ये घटना से उनके पब्लिकेशन वहाँ से प्रकाशित नहीं किया, मना कर दिया कि हम उपन्यास का प्रकाशन नहीं करते हैं, हम लेख का प्रकाशन करते हैं। इस चीज़ को सुन करके इस घटना से लिखे के मनो हट गए। अब अब वो थक गए कि हम नहीं लिखेंगे। डॉक्टर प्रोफेसर दिनेश्वर प्रसाद के माँ की फुकार संशोधन खातिर दे रहा। अब चित्रा जी एक अच्छे से जानकार प्रोफेसर थे, उनको अपना एक उपन्यास भेजे, जिस उपन्यास का नाम था माँ की पुकार, उनको एक संशोधन करने के लिए भेजे कि देखिए जो हम अपना ये उपन्यास लिखे हैं, क्या इसमें कोई त्रुटि है क्या, कोई इसमें गलती है क्या, कोई इसमें प्रकार की कोई प्रकार की दिक्कत है क्या, इसमें आप देखिए कोई दिक्कत तो नहीं है। इसलिए वे अपने एक अच्छे जानकार डॉक्टर दिनेश्वर प्रसाद के पास भेजते हैं। फिर दिनेश्वर प्रसाद कहते हैं आपके उपन्यास की कथा वस्तु ठीक है, आपके जो उपन्यास है उसकी कथा वस्तु ठीक है, आप अच्छे ढंग से ठीक से लिखे हैं, इसमें थोड़ी और सुधार की आवश्यकता है। उनको सजेशन दिए किनको, तो चितरंजन महतो चित्रा को वो डॉक्टर दिनेश्वर जो प्रसाद थे वो सजेशन दिए अर्थात सुझाव दिए डॉक्टर चितरंजन महतो चित्रा को कि आपकी विषय वस्तु तो सही है, कथा वस्तु तो ठीक है, लेकिन थोड़ी सी सुधार की आवश्यकता है। उच्च कोटि के उपन्यासकारों एवं कहानीकारों की पुस्तकें पढ़ें तो वह कमी दूर हो जाएगी। डॉक्टर दिनेश्वर प्रसाद कहें कि आपकी विषय वस्तु तो ठीक है, लेकिन कुछ भी थोड़ी सी त्रुटि जरूर हमें देखने को मिलती है। आप अच्छे अच्छे से उपन्यासकार, मतलब आप अगर अभी आप किताब लिखते हैं तो आपके ऊपर भी तो पहले से भी कई किताब लिखे गए हैं, आपको पता होगा आपके नज़र में कि कोई अच्छा जो राइटर है उनका किताब हमें लेना चाहिए। अगर आप किताब लिखते हैं तो उनकी आप मदद ले सकते हैं, थोड़ी सी उनका आइडिया आप अपने ले सकते हैं। तो यही कहें कि आपके प्रोफेसर दिनेश्वर प्रसाद की आपकी विषय वस्तु ठीक है चित्रा जी, लेकिन फिर भी आप किसी एक उच्च कोटि मतलब उच्च स्तर के उपन्यासकार जो उपन्यास लिखे हैं उनकी आप थोड़ी सी मदद ले लीजिए, जो आपके अंदर त्रुटि है वो त्रुटि आप में समाप्त हो जाएगी, बाकी ठीक है। आइए कहानी को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर प्रोफेसर दिनेश्वर प्रसाद का सुझाव अच्छा लगलन। डॉक्टर दिनेश्वर प्रसाद जो थे वो चितरंजन महतो चित्रा जी को एक सुझाव दिए थे कि आपकी विषय वस्तु तो ठीक है, आपकी कथा वस्तु तो ठीक है, लेकिन आपके अंदर फिर भी कुछ ना कुछ त्रुटियां देखने को मिलती है। आप उच्च कोटि के लेखकों के उपन्यास को पढ़ें, आपके अंदर जो भी त्रुटि है, आपके अंदर जो भी कमी है वो आपसे दूर हो जाएगी। ये सजेशन कौन दिए थे? तो ये suggestion doctor professor Dineshwar Prasad Chittaranjan Mahato Chitra ji को दिए थे। और ये चितरंजन महतो चित्रा जी को ये सजेशन अच्छा भी लगा था। यही चीज़ लिखा हुआ है कि डॉक्टर प्रोफेसर दिनेश्वर प्रसाद का सुझाव अच्छा लगलन। किनको अच्छा लगा? तो चितरंजन महतो चित्रा को अच्छा लगा। मगर उपन्यास और कहानी दो चार गो बंगला लेखक करे पावले रहत। वे जो चितरंजन महतो चित्रा थे वे बंगला में भी दो चार कहानी और उपन्यास लिख सकते थे। पैसा ना रहल से इच्छा कर पूर्ति तो नहीं होवे है, लेकिन उनके पास पैसा नहीं होने के कारण पैसा नहीं होने के कारण वे उनका ये सपना साकार नहीं होता है, क्योंकि जो उपन्यास वो लिखे हुए थे उनको प्रकाशित करने वाला भी कोई नहीं था। उनके द्वारा लिखा गया वो उपन्यास, उनके द्वारा लिखा गया कहानी, लेख प्रकाशित नहीं हो रहे थे, तो पैसा का कोई इंतजाम नहीं था और परिवार किसी तरह से चल रहा था। परिवार में भी परिवार की जो संख्या थी वो अधिक थी। उनके माता पिता कोई बड़े काम नहीं करते थे, वैसे परिश्रमी थे, इधर उधर का काम करते थे, उसी में उनका घर चलता था। तो ऐसी स्थिति में पैसा ना रहने के कारण उनका और जो सपना था वो साकार नहीं हो पाया। जैसे तैसे तीन बच्छर, तीन बच्छर मतलब बच्छर मतलब होता है वर्ष। ये प्रकाशन को हम लोग खोरठा में बोलते हैं कजरा सिंदरा दान, कजरा सिंदरा दान, ठीक। जैसे तैसे तीन बच्छर बितौला। अब चित्रा जी की स्थिति उस समय ठीक नहीं थी, वो जैसे तैसे तीन वर्ष अपना समय बिता दिए। यही लिखा है कि जैसे तैसे तीन बच्छर बितौला, तीन वर्ष वो किसी तरह से बिता दिए। 1970 में माराफारी में हाई स्कूल खोला, लेकिन वो उनके लेखन शैली तो अभी कामयाब नहीं हुई थी, उनका कोई किताब प्रकाशन नहीं हुआ था। तो अंततः उनके पास सिर्फ व सिर्फ जो बचा हुआ था वो सिर्फ पढ़ाई ही था। तो ये इनका उपयोग करना स्टार्ट कर दिए। 1970 में माराफारी में हाई स्कूल खोलला। वे एक माराफारी नामक स्थान पर एक हाई स्कूल खोले। दो बछर ये स्कूल चलावला, दो वर्ष तक ये स्कूल को चलाए। विद्यालय प्रबंध समिति से अनबन है गए। अब जो विद्यालय प्रबंध समिति से उनका जो अनबन हो गया, कुछ विवाद हो गया, जिसके कारण तकर चलते वो स्कूल छोड़ देला, जिसके कारण उनको वो स्कूल छोड़ना भी पड़ा, क्योंकि लड़ाई झगड़ा हो गई थी, अनबन हो गई थी, ऐसे समझिए कि एक दुश्मनी हो गई थी। जनवरी 1972 में कूराचास में ये स्कूल खोले के न्योता पहला। इनको फिर बुलाया गया एक दूसरे जगह पे, बोकारो चास में इनको स्कूल खोलने के लिए बुलाया गया 1972 ईस्वी में। 70 में तो ये खोले, दो साल यहाँ ये चलाए, उसके बाद 72 में फिर से इनको कहीं ऑफर आया कि आप यहाँ स्कूल खोलिए। न्योता मतलब कि इन्हें बुलाया गया, आदर सत्कार के द्वारा बुलाया गया। न्योता पौला, एक महीना रहला हुआ, वहाँ एक महीना रहे। फरवरी 1972 में ससुर ओखरा बाघमारा हाई स्कूल ले गेलथिन। अब ये ससुराल के चक्कर में पड़ गए। फरवरी 1972 में ससुर ओखरा बाघमारा हाई स्कूल ले गेलथिन। उनके ससुर आए और 1972 में उनके जो ससुर जी थे वे एक स्कूल बाघमारा के हाई स्कूल लेते गए।
हुआ जून तक रहला, वहाँ वो जून तक रहे, ठीक है। फरवरी में तो गए ही थे, जून तक रहे। मन ना लगल घर चली अला, उनको यहाँ मन नहीं लगा। ससुर, ससुर जी जो वहाँ उनको लेकर के गए थे उनको वहाँ मन नहीं लगा और वे घर आ गए। वही बोल रहा है कि मन ना लागलन घर चली अला। जुलाई 1972 में रितु महतो के अनुरोध से रामगढ़ उच्च विद्यालय कोयरी टोला 20/7/1972 के योगदान देला। एक व्यक्ति थे जिनका नाम था रितु महतो, एक प्रशिक्षित व्यक्ति होंगे। उन्होंने चितरंजन महतो चित्रा जी से अनुरोध किए कि आप रामगढ़ उच्च विद्यालय कोयरी टोला आइए, ठीक है, और अपना योगदान दीजिए। जो आपके पास ज्ञान है वो आप यहाँ दे करके लोग ज्ञान को शेयर कीजिए, अर्थात आप हमें योगदान दें। ये स्कूल कर आगू रामगढ़ आसपास में एको लड़का हाई स्कूले गांधी मेमोरियल रहे और इसके अगल बगल एगो स्कूल रह, रहता था जहां वो अपना योगदान देने के लिए गए थे। उसके आसपास एक लड़का का स्कूल था। लड़कियों का तो स्कूल कोई भी खोल देता है, लेकिन लड़का का स्कूल खोलने में थोड़ा दिक्कत है क्योंकि लड़का बदमाश होता है, तोड़ फोड़ कर देता है। तो ऐसे स्थिति में वहाँ सिर्फ एक ही स्कूल था जो एक हाई स्कूल था जो लड़का के लिए था, गांधी मेमोरियल, ठीक है, यही स्कूल था। गांव एक लड़का लड़की गांधी हाई स्कूले हीन भाव महसूस करे, करे हैला। वहाँ जो लड़का लड़की पढ़ते थे जो वो मेमोरियल स्कूल में, वो वहाँ अपने आप को अच्छा महसूस नहीं करते थे, वो अपने आप को वहाँ अच्छा महसूस नहीं करते थे। और 100 में 10 मैट्रिक तक पास करे पारे हैला, और अगर 100 लड़का पढ़ रहा है तो उसमें से सिर्फ 10 ही लड़का मैट्रिक में पास कर पाता था, बाकी सब फेल हो जाते थे। सेले रितु बाबू एक रितु व्यक्ति हैं, वो प्रशिक्षित व्यक्ति होंगे। चित्रा जी के लिखले रहल रहथिन, हम लोगों के क्षेत्रों के बच्चों की पढ़ाई गांधी स्मारक उच्च विद्यालय में सही ढंग से नहीं हो रही है, इसलिए तुम राजकीय उच्च क्रमित विद्यालय कोयरी टोला को नए सिरे से बनाकर गांव के बच्चों की पढ़ाई सुधारो। मैं समझता हूं यह काम तुमसे निश्चित रूप से होगा। ये स्कूल इनकर प्रेस्टीज इश्यू बन गए। मतलब कुछ लोग अगर ये आए कोई स्कूल में तो दूसरे वाले स्कूल को जलन होगा, या तो वे विपक्षी में आएंगे, विपक्ष में आएंगे ही आएंगे। तो फिर यहाँ इस तरह से आए थे चित्रा जी यहाँ ज्ञान बांटने के लिए, लेकिन दूसरों के लिए तो ये विपक्षी के रूप में थे। अगर कोई स्कूल में चित्रा जी गए, दूसरा स्कूल बगल में है, तो उसके लिए चित्रा जी विरोधी तो ही होंगे, क्योंकि सब बच्चा अगर यहीं आ जाएगा तो दूसरा स्कूल चलेगा कैसे। तो हर एक व्यक्ति का कोई ना कोई विपक्षी होता है। तो इस वहाँ चित्रा जी को बुलाया गया था अब उन्हीं के प्रतिष्ठा पे अब यहाँ दाग लगने वाला था। राजनीतिक तौर तरीके से प्रताड़ित करने वाले लोग थे, क्योंकि जब चित्रा जी यहाँ आ गए तो दूसरे स्कूलों को प्रॉब्लम होने लगा था। वही हो गया, प्रेस्टीज इश्यू बन गए, इनके ऊपर अब डर बन गया, इनके प्रतिष्ठा पे भी अब डर बन गया। रामगढ़ राजनीतिक टकराव कर सामना करे पर पड़लन। देखिए उनको अब राजनीतिक चीज़ों का सामना करना पड़ा, क्योंकि वो स्कूल में आ गए थे, दूसरों को दिक्कत हो रहा था। चूंकि ये स्कूल कर जमीन से लेके बनावे और मंजूरी दिवावे में यह भूमिका रह, रहन। अब यहाँ चित्रा जी एक नए सिरे से उस स्कूल का स्टार्ट किए थे, नए सिरे से स्कूल का स्टार्ट किए थे। तो वही ये बनावे से मंजूरी, कोई भी स्कूल को एक होता है ना, एक मंजूरी मिलती है, मान्यता मिलती है, तो बनावे से लेके मंजूरी तक चित्रा जी इस स्कूल में काम किए थे। सेले विरोधी ताकत इनकर ताकत से कम है गए। यहाँ चित्रा जी के लोगों को सब जानते थे, हालांकि अच्छा काम कीजिएगा तो सब आपका सपोर्ट करेगा। तो यहाँ चित्रा जी की यहाँ जो होती है शक्ति बढ़ जाती है और विरोधियों की शक्ति यहाँ कम पड़ जाती है। यही चीज लिखा हुआ है कि यह भूमिका रहे से विरोधिक ताकत इनकर ताकत से कम है गए। प्रभारी प्रधानाध्यापक बिहार सरकार का शिक्षा विभाग उनका, अब उस टाइम बिहार तो Jharkhand था नहीं, ये बात हो रहा है 1978 की, तो बिहार सरकार के जो शिक्षा विभाग थे वे 8/12/1978 के उनको प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक बना दिए। और अब चित्रा जी एकरे में रिटायर होवे के दिन तक रहला। अब चित्रा जी जब तक रिटायर नहीं हुए, एक निश्चित, अगर आपको सरकारी पद पे हैं तो आपको एक निश्चित समय के बाद आपको वहां से रिटायर होना पड़ेगा। यही स्थिति चित्रा जी के पास भी था। ठीक है, अब कुछ पॉइंट देख लीजिए। 1984 में चित्रा जी रामगढ़ में एगो सांस्कृतिक कार्यक्रम में भाग लेला। वे 1984 ईस्वी में चित्रा जी रामगढ़ के एगो सांस्कृतिक कार्यक्रम में भाग लिए थे। श्री चित्रा, चित्रा जी जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग में रांची विश्वविद्यालय रांची में खोरठा भाषा कर पढ़ाई कर स्थापना कर ल। वे रांची में भी क्षेत्रीय भाषा में जो खोरठा था वो पढ़ाने लगे। पार्ट टाइम प्रधानाध्यापक कर काम करला। वे पार्ट टाइम के तौर पे उस विश्वविद्यालय में पढ़ाते थे और उनका एक अपन अपना स्कूल भी चलता था।
और दो बैच निकलला के बाद डॉक्टर भोगनाथ ओहदार के खोरठा भाषा पढ़ावे दे के। वे दो बैच स्टूडेंटों को पढ़ा लिए, वहाँ से निकलवा दिए उस विद्यालय में, और उनका अपना कोई स्कूल चलता था, तो ये पार्ट टाइम के तौर पे इस विश्वविद्यालय में पढ़ाने के लिए आते थे। उसके बाद दो बैच वो ख़त्म किए, दो बैच के स्टूडेंटों को निकाल दिए। उसके बाद एक नए व्यक्ति को वही काम सौंप दिए। उस व्यक्ति का नाम था डॉक्टर भोगनाथ ओहदार। ये स्कूल पूरा समय दिए लगले और वे अपना कौन चित्रा जी अपना स्कूल में पूरा समय दे, देने लगे। हड़बड़ी में यह समय खोरठा में जिंदगी टोय, इसी समय में खोर आप थोड़ी सी इनकी स्थिति ठीक हो गई थी, स्कूल में पढ़ाने लगे थे, इनका डिमांड बढ़ गया था, तो पैसा वगैरह आने लगा था। तो यही हड़बड़ी में समय के अभाव के कारण हड़बड़ी में इन्होंने एक उपन्यास लिखा जिसका नाम था जिंदगी टोह, लिखल गेल रहे, जे खोरठा शिक्षा साहित्य में पहल उपन्यास लागे। ये खोरठा शिक्षा शिष्ट साहित्य मतलब ये खोरठा के पहला उपन्यास था जिंदगी टोह, जो लिखा गया था चित्रा जी के द्वारा। ठीक है, जखन तखन विश्वविद्यालय पढ़ावला, कभी कभी विश्वविद्यालय में पढ़ावला पढ़ाते थे। रेडियो स्टेशन रांची में इनकर लेख कविता कर प्रोग्राम हेते रहले और इनका जो कभी कभी प्रोग्राम चलता था वो रेडियो स्टेशन रांची में भी चलता था। इनके लेख का, इनके कविता का प्रोग्राम चलता था। बाद में आवा जावा खातिर, मतलब बाद में आने और जाने की प्रॉब्लम होने के कारण रेडियो स्टेशन में प्रोग्राम दियल छोड़ देला देला। आने जाने में दिक्कत होने लगी थी, अब एज भी हो गया था, इतने बिजी हो गए थे, तो अब आने जाने में दिक्कत होने लगी थी, तो ये अब रेडियो स्टेशन में अपना प्रोग्राम देने के लिए छोड़ दिए थे। शंख पत्रिका में इनकर एगो लेख उन्नीस सौ चौरासी जनवरी मार्च में छपल रहे। देखिए, शेख पत्रिका में एक पत्रिका में इनकर एगो लेख उन्नीस सौ चौरासी जनवरी मार्च में छपल रहे, उनका छपा हुआ था। मेरे सपनों का भारत बड़ा आदर्शवादी रोचक रहे। जो एक इनका जो छपा हुआ था लेख, वो लेख छपा हुआ था शंख पत्रिका में, जो कि बड़ा फेमस रहा। हालांकि वो था देशभक्ति टाइप का, तो वे बहुत बड़ा फेमस हुआ। मेरे सपनों का भारत ऐसे था उस लेख का नाम, बड़ा आदर्शवादी रोचक रहे, बड़े अच्छा था। तो जब बहुत अच्छा था तो अच्छा फैला हुआ, अच्छा प्रचार हुआ। इकतीस जनवरी 2006 के श्री चितरंजन महतो चित्रा उच्च विद्यालय धातु बोकारो में सेवानिवृत्त होला। उसके बाद यहाँ जो बोकारो में जो पढ़ाते थे वो भी अब यहाँ ये छोड़ दिए। सेवानिवृत्त कहने का मतलब ये हुआ कि वो अपना सेवा देना छोड़ दिए।
ओकर बाद, ओकर बाद मतलब उसके बाद, फेर, फेर मतलब फिर से, खोरठा साहित्य में दिन रात एक कर कैले हथ। उसके बाद वे अपने खोरठा साहित्य में खोरठा की भाषा को बढ़ावा देने के लिए, खोरठा में लेख लिखने के लिए, कविताएं लिखने के लिए, कहानियां लिखने के लिए पूरा टाइम अब देने लगे थे। तो यही थी चितरंजन महतो चित्रा की एक अनोखी कहानी। ऐसे प्रश्न यहाँ से अगर पूछेंगे तब आपसे कोई प्रश्न ऐसा नहीं होगा कि आपसे छूटेगा। यही थी चितरंजन महतो चित्रा की जीवनी जो वासुदेव महतो के द्वारा लिखा गया था। उम्मीद करते हैं ये चीज़ें आपको समझ आई होगी। ये क्लास शुरुआत है तो आपको अगर दिक्कत होती है तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपना डाउट को मेंशन करें, हम उसके समस्या का समाधान करेंगे। आप लगातार खोरठा से जुड़े रहेंगे तो आपको समझने में दिक्कत नहीं होगी। आप जिस तरह से हिंदी पढ़ते हैं वैसे आप खोरठा को भी पढ़ने लगेंगे। हाँ, थोड़ा सा आपको समय ज़रूर देना पड़ेगा, आपको हड़बड़ाने से खोरठा समझ नहीं आएगा। थोड़ी सी समय की यहाँ ज़रूरत है, आप थोड़ा सा खोरठा में समय दें, आपको चीज़ें अच्छे ढंग से समझ आएगी। मुझे उम्मीद है और हम आपको अच्छे ढंग से समझा भी पाएंगे। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।